आज हम बेकार पेंट की जो बकेट होती है 20 लीटर वाली, उससे हम दो सीटर और एक table बनाएंगे। और देखिए इसमें हमें अच्छा खासा स्टोरेज भी मिल जाता है और जो भी हम सामान चाहे इसमें आसानी से स्टोर भी कर सकते हैं और बनाने में भी बहुत आसान है और दिखने में तो आप देख ही सकते हैं कितना खूबसूरत लगता है। तो इस तरह से मैंने एक table और दो सीटर इस तरह से एक सेट कर कर पूरा बना लिया है। तो आप चाहो तो सिर्फ table भी बना सकते हो, आपके पास अगर एक ही बकेट हो तो, और अगर आप चाहो तो मेरी तरह से पूरा तीन सेट या इससे भी ज़्यादा और भी बना सकते हो। तो इस तरह से आप किसी भी कॉर्नर में बहुत ही कम स्पेस में ये आ जाएगा। और देखिए इसकी फिनिशिंग बिल्कुल हमें जो ट्री ट्रंक होती है, जो पेड़ का जो ट्रंक उस तरह की होती है और दिखने में बिल्कुल इस, इसी तरह का लगता है। और आ, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही कम कॉस्ट में बन जाएगा। सबकी प्राइस भी मैं आपको बताते हुए जाऊंगी, जो जो मटेरियल मैंने यूज़ किया है। और देखिए ये आ, इसमें मैंने Wallputty यूज़ की है। जैसे हमेशा मैं प्लास्टर ऑफ पेरिस यूज़ करती थी, अभी मेरे रिसेंटली मेरे घर में पेंट हुआ है और Wallputty बच गई थी और उसका यूज़ किया है और इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत ही अच्छा मिला है। तो मैं आपको आगे बताती हूँ। तो मैंने देखिए इस तरह से तीन बकेट थी, अभी मेरे रिसेंटली मेरे घर में पेंट हुआ है तो ये पेंट की बकेट हमारे घर में जब भी पेंट होता है तो आ जाती है। तो ये देखिए ये बीस लीटर की दो है और एक ये पुरानी थी और दस लीटर की मैंने यूज़ की है। तो इस तरह से तीन को लेकर मैंने पूरा सेट बना लिया है। तो इसमें एक्चुअली आपको पहले मैं बताऊंगी इसका जो हैंडल है वो निकालने का तरीका। इसका हैंडल निकालने में मुझे काफ़ी मेहनत लगी थी, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो जैसा हम सोचते हैं इस तरह से खींच कर आसानी से निकल जाएगा, ये बिल्कुल नहीं निकलता, बहुत ही मजबूती से लगा हुआ होता है। और आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए अंदर की तरफ ही फोल्ड होता है, तो अगर हम कितना भी खींचते हैं ये निकलता नहीं है। तो इसका एक बहुत ही आसान तरीका मैं बता देती हूँ, ताकि आपके पहले ही स्टेप में बहुत ज़्यादा मेहनत लगेगी तो आपको DIY करने में बोर हो जाओगे। तो आप पहला स्टेप ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा अगर आप इस तरह से करते हो। देखिए हमें क्या करना है, गैस पर किसी भी लोहे की चीज़, स्क्रू ड्राइवर या छुरी को गर्म कर लेना है अच्छे से, और इस तरह से इसको देखिए यहाँ पर आ, इसको पिघला देंगे इसके मुंह के पास, ताकि ये आसानी से निकल जाए। तो बहुत ध्यान से आप करिए ताकि आपका हाथ जल ना जाए। और देखिए इस तरह से कर कर आप बिल्कुल पाँच मिनट में आसानी से निकालोगे, और अगर खींच कर निकालते हो तो इसमें काफ़ी मेहनत आपको लग जाएगी। तो इसीलिए मैंने ये शेयर किया है। और अब हमें बेस बनाना है। तो देखिए ये मैं इसके ढक्कन का सर्कल दो कट कर लूँगी, ढक्कन से थोड़ा बड़ा कार्डबोर्ड के दो सर्कल।
क्योंकि देखिए मुझे इसको थोड़ा यहाँ से थिक करना है नीचे की तरफ से, ताकि वो ट्री ट्रंक जैसा लुक आ सके। तो उससे थोड़ा सा बड़ा मैंने ले लिया है और बाद में जो एक्स्ट्रा होगा उसे हम कट कर लेंगे। तो मैं इस तरह से दो सर्कल कार्डबोर्ड के कट कर लूँगी दोनों सीटर के लिए। और कट करने के बाद इसको मैं नीचे रख दूँगी ताकि जो हम ऊपर इस पर लेयर लगाएंगे, जैसे मैंने कपड़ा और कार्डबोर्ड दोनों को यूज़ किया है, तो वो अच्छे से इस पर सेट हो जाए। अगर हम ये बेस नहीं लगाते हैं तो वो नीचे गिर सकता है। तो पहले हम इसको इस पर इस तरह से स्टिक कर लेंगे फेविकॉल या तो इसी तरह से आप Plaster of Paris का जो घोल बनाओगे, सॉरी Wallputty का, तो उससे भी आप स्टिक कर सकते हो। और मैंने यहाँ पर मास्किंग टेप ले ली है और कार्डबोर्ड को देखिए इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े कर कर ले लिए हैं। और देखिए अब इससे मैं इस पर स्टिक कर लूँगी। आ, कितना थिक रखना है नीचे का आपको या आ, पतला रखना है ये आप पे बिल्कुल डिपेंड करता है। तो मैं ज़्यादा भी नहीं किया है, बस थोड़ा सा नीचे से आ, एक एक डेढ़ इंच जितना थिक कर लिया है ताकि ये दिखने में बिल्कुल आ, लकड़ी का लुक आ सके। तो ये देखिए इस तरह से मैं कार्डबोर्ड को नीचे की तरफ स्टिक कर दूँगी और अच्छे से स्टिक करने के बाद इस पर मैं फिर आ, अगला कपड़े का लेयर लगाऊंगी। तो इस तरह से आपको जितना भी थिक रखना हो उतना ज़्यादा कार्डबोर्ड ऐड कर लीजिए। और ऐड करने के बाद मैंने देखिए मेरे घर में अभी पेंट हुआ है तो वो Wallputty भी जो मेरी बची हुई थी मैंने उसी को यूज़ किया है। देखिए ये Wallputty आ, मैंने ट्वेंटी के जी का मंगवाया था, तो देखिए इसमें से कुछ बच गया है तो उसी को मैं यूज़ करूँगी। और इस तरह का आप अगर एक एक किलो का लेते हो तो थर्टी से थर्टी फाइव रुपीज़ पर के जी मिल जाता है। तो आप अगर दो तीन बनाना चाहते हो तो फाइव के जी का ले आइए, वो आपको और सस्ते में मिल जाएगा। और अगर एक ही बना रहे हो तो आप वन वन के जी का लाकर यूज़ कर सकते हो। तो देखिए इस तरह से मैं इसको एक बकेट में निकाल लिया है और इसका पानी मिलाकर घोल बना लेना है। और इस घोल में हम क्या करेंगे, कपड़ा जो पुराने हमारे जो कपड़े होते हैं बेकार से, उसको इसमें डीप कर कर और जो हमने वो कार्डबोर्ड का लेयर लगाया है उस पर लपेटेंगे। तो देखिए ये पहले वाले में मुझे ज़्यादा मुश्किल हुई थी थोड़ा, और हाँ इस तरह से देखिए बस डीप कर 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 लपेटते जाना है। और दूसरे वाले में आसानी से हो गया था। आ, इससे मुझे ये आइडिया है कि जैसे आप दुपट्टा या सीधा कपड़ा लेते हो तो आसानी से इस पर लपेट सकते हो। ये मेरा थोड़ा टॉप था और फ्रॉक इस ये सब चीज़ें यूज़ की है तो इसमें थोड़ा ये हुआ था, लेकिन इसका भी बनकर जो टेक्सचर ऊपर नीचे जो उबड़ खाबड़ हो जाता है उससे और भी अच्छा लुक आता है। तो देखिए इस तरह से बस आपको अपने हिसाब से आपको जैसा भी चाहिए उस तरह से लपेटते रहिए बस। आ, ये बिल्कुल हम जब बचपन में मिट्टी से खेलते थे उस तरह का आपको <laughs> फील आएगा इससे। और मैस भी मेरा काफ़ी हुआ था इसको बनाने में, लेकिन बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगा।
तो ये देखिए इस तरह से आप अपने हिसाब से आपको थिक करना हो, अगर ऊपर देखिए यहाँ पे मुझे थोड़ा थिक चाहिए था तो मैं अंदर का थोड़ा एक कार्डबोर्ड ऐड कर दूँगी। तो इस तरह से आसानी से ये आ, सेट भी हो जाता है। और ये वॉल पुट्टी का रिज़ल्ट मुझे प्लास्टर ऑफ पेरिस से काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और इसका रीज़न ये है क्योंकि इसमें सीमेंट का ज़्यादा मात्रा होती है तो इसकी वजह से ये काफ़ी मजबूत भी होता है। तो मेरे ख्याल से प्लास्टर ऑफ पेरिस से बेहतर रहेगा, बेहतर कि आप वॉल पुट्टी यूज़ करें। तो देखिए इस तरह से, और मैंने आगे भी जितने भी वीडियो रखे हैं पहले मैंने प्लास्टर ऑफ पेरिस के, उसमें सब में अगर आप पतला लेयर वाला कोई भी DIY बनाते हो तो उसमें वॉल पुट्टी यूज़ करने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। तो आप प्लास्टर ऑफ पेरिस के बदले वॉल पुट्टी यूज़ करिए और उसकी मजबूती भी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये देखिए इस तरह से मैं पूरे में कपड़ा लपेट लूँगी और और देखिए कि उबड़ खाबड़ थोड़ा इसी तरह का हमें चाहिए और आप उसको प्रेस कर दीजिए ताकि अंदर से कोई हवा ना रह जाए, खाली ना रह जाए। तो इस तरह से पूरा लगा कर और इसके ऊपर मैं पतला सा आ, इसी वॉल पुट्टी का लेयर लगा दूँगी। देखिए इस तरह से, ताकि हमारा जो टेक्सचर बनेगा वो दिखे। देखिए इस तरह से अगर कहीं पे खाली हो तो इसको दबा दबा कर आप उसको कपड़े को सेट कर दीजिए। तो थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन बहुत अच्छा बनने के बाद इसका लुक आएगा। ऊपर नीचे देखिए उबड़ खाबड़ जब रहता है तो बिल्कुल अच्छा आता है। देखिए आप इस तरह से कहीं पर भी आप फील करना चाहो, अगर देखिए इधर मेरा ज़्यादा खड्डा हो गया है तो यहाँ पर मैं थोड़ा कागज़ लगा दूँगी, तो आप ऊपर से भी कुछ भी कागज़ या आप कपड़ा ऐड कर सकते हो। तो इस तरह से मैं पूरे में सीधा कर कर एक पतला सा लेयर लगा लूँगी। और इसके बाद आ, जो हमारा फॉर्क होता है, कांटा चमची, देखिए इस तरह की, उससे हम इस तरह से लाइन बना लेंगे। रैंडमली कोई इस शेप में बनाना ज़रूरी नहीं है और ये काफ़ी टाइम तक भीगा रहता है, तो आप एक आधा घंटा बाद भी अगर करते हो तो ये आप आराम से टेक्सचर बना सकते हो, या तो पूरा बनाने के बाद भी अगर आपको कहीं पे मिस्टेक लगता हो तो वापस इसको रिपीट भी कर सकते हो, क्योंकि अंदर हमारा बहुत सारा कपड़ा लगा हुआ है तो वो भीगा काफ़ी अच्छे टाइम, लंबे टाइम तक रहता है। तो देखिए इस तरह से पूरे में मैंने बना लिया है और अगर आपको बनाने के बाद कहीं पे मिस्टेक लगे तो आप फिर से उसको अच्छे कर लें। तो देखिए उबड़ खाबड़ भी हमारा बिल्कुल लकड़ी की तरह हो गया है और पूरा अच्छे से बन भी गया है। अब मैं ढक्कन को भी इसी तरह से देखिए हल्का सा लेयर लगा लूँगी पतला सा, और उसके साथ इस तरह से इस पर कर लूँगी ताकि जब हम इसको लगाएंगे तो बिल्कुल इससे मैच हो जाए। तो इस तरह से दोनों पर मैंने दोनों बकेट पर बना लिया है और बनाने के बाद इसको हमें अच्छी तरह से ड्राई करने के लिए रखना है। चाहे वो दो दिन लगे, एक दिन लगे, डिपेंड करता है आप कैसे क्लाइमेट में रखते हो उसको सूखने के लिए। पर अच्छी तरह से देखिए इस तरह से बिल्कुल ड्राई हो जाना चाहिए, तभी आप इस पर पेंट करें। जितना भी टाइम लगे इसको लगने दीजिए, पर ड्राई अच्छी तरह से होने दीजिए। और देखिए नीचे का जो मेरा एक्स्ट्रा कार्डबोर्ड था उसको मैं कट कर कर निकाल दूँगी और निकाल कर और बस अब ये हमारा देखिए बिल्कुल अच्छा सा एक सूखा सूख गया है और अब इस पर हम पेंट करेंगे। तो इस पर पेंट करने के लिए मैंने ऑयल पेंट लिया है ब्राउन कलर का।
और ये ब्राउन चॉकलेट ब्राउन है। एक्चुअली मेरा ब्राउन कलर कम ख़त्म होने वाला था तो मैंने थोड़ा ब्लैक ऐड कर दिया, तो बहुत डार्क हो गया है, तो कैमरे में बिल्कुल ब्लैक जैसा लग रहा है, लेकिन ये डार्क ब्राउन कलर है। तो हाँ, मैंने ऑयल पेंट यूज़ किया है। आप चाहो तो एक्रेलिक पेंट भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इसमें ऑयल पेंट ही यूज़ करें। एक तो ये कॉस्ट में भी आपको कम पड़ेगा और दूसरा कि ये मजबूत भी ज़्यादा होता है और अच्छा इससे शाइनिंग भी बहुत अच्छी आती है। तो आप चाहो तो एक्रेलिक पेंट भी यूज़ कर सकते हो और चाहो तो ऑयल पेंट भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर oil paint dark brown use कर लिया है और इसको देखिए इस तरह से मैं ज़्यादा ज़्यादा ब्रश में लगाकर ऊपर से शुरू करेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पेंट नीचे आएगा उसको भी हम आसानी से पेंट कर सकते हैं। और इस तरह से आपको देखिए टैप कर कर के पेंट करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें देखिए उबड़ खाबड़ पूरा सरफेस है, तो अच्छे से हमें टैप कर कर थोड़ा टाइम लेकर करना है ताकि एकदम बिल्कुल कवर हो जाए पूरा। और एक बार जब आपका पेंट हो जाएगा तो बिल्कुल आपको ये दिखने में वुडन टाइप का, लकड़ी का बना हुआ इस तरह का लुक आएगा। तो इस तरह से पूरा कवर कर कर ऑयल पेंट से, और मैंने देखिए इसको सुखा दिया है अच्छी तरह से, और मैंने इसी तरह से दोनों बकेट पर कर लिया है। तो अब मेरा ब्राउन कलर काफ़ी डार्क था तो मुझे उसको थोड़ा लाइट करना था, इसीलिए मैंने क्या किया है, मेरे पास ऑरेंज थोड़ा सा कलर बचा हुआ था, उसमें ब्लैक कलर ऐड कर कर लाइट ब्राउन कलर बना लिया है और कहीं कहीं पर हल्का हल्का मैंने कर दिया है ताकि वो थोड़ा और नेचुरल जैसा लुक आ सके। तो बस इस तरह से आप, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो करो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। तो बस हल्का हल्का सा कहीं कहीं पर मैंने लाइट ब्राउन कलर कर दिया है और इस तरह से देखिए हमारा बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। और जो टेबल है ये जो मैंने बनाया है, ये मैं दो साल पहले बनाया था। आप मेरा सबसे पहला चैनल का वीडियो होगा उसमें आप ये टेबल देखे होंगे। इसका सिर्फ मैंने अभी पेंट कर कर बिल्कुल नया जैसा कर दिया है। इसका बेस तो हम बिल्कुल पहले जैसा ही, जैसा हमने सीटर में बनाया वैसा बनाएंगे। और कांच का जो ऊपर है उसको बनाने का तरीका मैं बता देती हूँ। ये मैंने पहले टेबल जो बनाया था plastic के टब से, उसका कांच का जो वीडियो है मैं वो शेयर कर रही हूँ। और सेम इसी तरह से हमें इसका भी बना लेना है। तो ये मैंने देखिए दो सौ रुपये का कांच लिया था, सिक्सटीन इंच का। ये मेरा ट्वेंटी इंच का है, पर इसमें जो छोटे टेबल में मैंने यूज़ किया वो सिक्सटीन इंच का है। और हमें क्या करना है, चार लेयर कार्डबोर्ड की सर्कल कट कर लेना है, जो साइज़ का चाहिए वो साइज़ का। और उसमें से आप सिर्फ पहली लेयर को पूरा कट करें और बाकी तीन लेयर को अंदर से देखिए मैंने जो बताया है उस तरह से कट कर लीजिए। और उससे क्या होगा कि हमारा इस तरह से देखिए सेट हो जाएगा और हमारा टेबल के ऊपर से कांच फिसल कर गिरेगा नहीं। और इस तरह से चार या पांच लेयर या तीन लेयर भी स्टिक कर सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। और स्टिक करने के बाद इसके बॉर्डर पर जो वॉल पुट्टी हम इसमें लगाए हैं सीटर में, वही वॉल, उसी वॉल पुट्टी में सिर्फ पानी ऐड कर देना है और उसको इस तरह से पतला लेयर लगाकर और फिर से हमें फॉर्क की मदद से उस पर टेक्सचर बना लेना है। यहाँ पर मैंने प्लास्टर ऑफ पेरिस यूज़ किया था, पहले मैंने वीडियो बनाई थी उसमें। देखिए इसका थोड़ा खुरदुरा टेक्सचर है और वॉल पुट्टी का बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर से आता है। तो इस तरह से देखिए बस टेक्सचर बना लेना है। सेम इसी तरह से बिल्कुल मैंने बनाया था पहले वाला भी, तो इस इसीलिए मैं ये वाला वीडियो शेयर कर रही हूँ क्योंकि वो वाला नहीं है। तो बस इस तरह से हमें टेक्सचर बनाकर इसको ड्राई कर लेना है और ड्राई कर कर अच्छी तरह से फिर हम इसको ब्राउन फिर से पेंट कर लेंगे जो हमने बकेट में किया था। तो देखिए मेरा ये ड्राई हो चुका है और ड्राई करने के बाद मैं इसको ब्राउन कलर का पेंट कर लूँगी और पेंट कर कर और बिल्कुल बस हमारा जो table है उसके ऊपर रख देना है। और ये जो देखिए इस तरह से ये हमारा table भी तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए आप बालकनी में कॉर्नर पे भी रख सकते हो, देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और चाहो तो अपने हॉल में या बेडरूम में कहीं पर भी छोटा सा छोटी जगह में ये सीटर बनकर आपका तैयार हो जाएगा। और देखिए कितना खूबसूरत ये हमारा टेक्सचर लग रहा है। और इसके ऊपर जो आप पिलो देख रहे हो उसका DIY मैंने ऑलरेडी बहुत पहले रखा हुआ है। इसका आपको आखिरी में वीडियो के आखिरी में आपको इसकी लिंक भी मिल जाएगी और स्क्रीन के ऊपर भी आपको दिखाई दे रही होगी। तो इसकी लिंक आप चाहो तो अगर आप बना रहे हो तो आप जाके चेक करके बहुत ही आसानी से बहुत कम कपड़े में, जैसे मेरा पर्दे का कपड़ा बचा हुआ था उसमें से मैंने बनाया था, तो आप बना सकते हो। और ये वॉशेबल मैंने रुई यूज़ की थी तो इसको आप धो भी सकते हैं। तो देखिए इस तरह से रख कर और हमारा पूरा कंप्लीट बनकर तैयार हो गया है। तो Ummid Karti hun aapko वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और इसी तरह के वेस्ट मटेरियल के रीयूज़ के आइडियाज़ मैं बताती रहती हूँ। Thank you so much for watching.